हेलो प्रेंट्स आज हम नाया पॉइंट स्टार्ट करने जा रहे है वह मतलब टाइप्स अफ यूटिलिटी तो फॉलेंड और सम अब दिफ्रेंट टाइप्स अफ यूटिलिटी नीचे यूटिलिटी के कुछ डिफ्रेंट टाइप दिये हुए है उसमें फिर्स टाइप जो है वह मतलब फॉर्म उटिलिटी तो फॉर्म उटिलिटी इड वेन उटिलिटी इस क्रेटेड दू तो चेंज इन दे शेप और स्ट्रॉक्चर अफन एग्सिस्टिंग मतलिलियल इस कॉल अज फॉर्म उटिलिटी यहां पर हॉर्म उटिलिटी की डेफिनेशन बताई गिया है कि वाट इस हॉर्म उटिलिटी तो कि जब कोई कमेडिटी रहती है यह कोई मटेरियल एग्सिस्टिंग मटेरियल उसका शेप और स्ट्रॉक्चर में चेंज होने की वज़ेसे जब यूटिलिटी क्रेट्स होती है या यूटिलिटी इंक्रीज होती है तब उसको फॉर्म यूटिलिटी ऐसा कहा जाता है मतलब किसी कमेडिटी का शेप और स्ट्रॉक्चर में चेंज होने के वज़ेसे जब यूटिलिटी इंक्रीज होती है तब उसको फॉर्म यूटिलिटी ऐसा कहा जाता है एक्जामपल टॉइज मेड़ आप क्ले क्ले मिन्स चिकन माति है अपन तेला चिकन मातिया समझत है तो यह जो टॉइज क्ले है इस क्ले से बने हुए टॉइज टॉइज मिन्स जो छोटे वच्चे रहते उनके खिलो ने फर्निचर फ्रॉम उड्स एक्सेट्रा उड्स से बना हुआ फर्निचर निचे फिगर दिये 2.1 फिगर तो इस फिगर में दिखाई दे रहा है आपने को यह जो उड्स है इस उड्स से बना हुआ एक टेबल खुर्ची है यह सब मतलब देखिए उड्स को और का स्ट्रक्चर शेंज किया उसको शेप दिया इसकी जैसे हम खुर्ची का इस्तमाल करते है टेबल का इस्तमाल करते है टीप वाई का इस्तमाल करते है मतलब किसी कम्यूटिटी के शेप में चेंज होने के हो जैसे या उसका स्ट्रक्चर शेंज होने के जैसे जब यूटिलिटी इंक्रीज होती है तब उसको फॉर्म यूटिलिटी आईसा खा जाता है यह फर्स टाइप हुआ अबनेक सेकेंड वाला टाइप जो है वो मतलब मतलब कि प्लेश चेंज होने के वज़े से जब कम्यूडिटी से मिलने वाली यूटिलिटी जो है वो इंक्रीज होती है तब उसको प्लेश यूटिलिटी आईसा कहा जाता है फॉर एक्जम्पल उलन क्लॉट्स हैव मोर यूटिलिटी आट कोल प्लेश दैन एट वाल प्लेश मतलब देखें कि जहां पे कोल प्लेश है मतलब जहां पे थंडा इसा एरिया है उस एरिया में उलन क्लॉट्स से ज्यादा यूटिलिटी मेंस है कमपेर टू वार प्लेश इसक एला हाँ ट्रांस्पोर्ट्स क्लेट्स प्लेश सी यूटिलिटी ट्रांस्पोर्ट से भी प्लेश सी यूटिलिटी जो है वो क्लेश होती Betsy ट्रांस्पोर्ट मतलब एक जगह से दुसरी जगह ले जागा इसके अलावा हम दुसरा एक्जाम्पल भी दे सकते हैं जैसे कि जम्मू कश्मीर एन मुंबई इन दोनों सिटी ये दोनों इंडिया की सिटी हैं तो मुंबई से ज़्यादा कश्मीर में उलन क्लॉट से ज़्यादा यूटिलीटी मिलती है मतलब देखे एक प्लेस चेंज हो रहा है काश्मीर जो है उकोली एरिया है और मुंबई जो है वहाँ पे थर्ण नहीं बसते है विकाज सीशोर वो समुंदर किनारे पे आता है इसकी वज़े से वहाँ पे गर्मी होती है तो गर्मी होनी की वज़े से वहाँ पे उलन क्लॉट का इस्तमाल बहुत कम तोर पर किया जाता है मतलब मुंबई में उलन क्लॉट से यूटिलिटी नहीं मिलती है तो जम्मू कश्मीर जो है कश्मीर में उलन क्लॉट से ज्यादा यूटिलिटी मिलते हैं तो इस सेकेंड वाला टाइप जो है यूटिलिटी का मतलब सर्वीच यूटिलिटी ऑर आइट वेन पर्सनल सर्वीचेस आर एंडर बाइब भीरियस प्रोपेशनल अब सर्विस उतिलिटी जो सोसाइटी में जो भीरियस प्रोपेशनल रहते हैं उनकी तरप से जो पर्सनल सर्वीस जो है औरेंडर मिस प्रवाइड की जाती है तो उससे सर्वीस उटिलिटी जो है वो क्रेट्स होती है अराइज होना मिस्क्रेट्स होना for example, service of doctor to patient, teacher to student, lawyers to clients, etc.. मतलdf देखें, जो डॉक्टर है, वो डॉक्टर, जो पेशन्द रहेता है, उसको सर्विस प्रोवाइड करता है, वो इंडिज़ाल सर्वीस प्रोवाइड करता है, इसक capable teacher जो है, अपने student को शर्विस प्रोवाइड करता है. इस तरह से society में जो various professional रहते हैं उनकी तरफ से जो personal IC service provide की जाती है उससे service utility जोए वो creates होती है अब यहाँ पर next type जो है वो मतलब knowledge utility फोर्थ वालटाइब नौलेज उटिलिटी जब कंजूमर कोई कंजूमर ऐसा पर्टिकूलर प्रोड़क्ट जो रहता है उस पर्टिकूलर प्रोड़क्ट के बारे में जो knowledge रहता है वो knowledge acquire करता है acquire करना मीं संपाधन करना है वो knowledge acquire करता है तो उसको knowledge utility ऐसा कहा जाता है तब यहाँ पर पर्टिकूलर प्रोड़क्ट मतलब फोर एक्जामपल utility of a mobile phone और a computer increase when a person now about its various functions बोट simple ऐसा एक्जामपल दिया है कि कि एक्जामपल क्या दिया हो है कि कोई a mobile phone mobile phone हो या computer हो उसके तो various function है उन various functions के बारे में knowledge acquire करना means knowledge utility support हम mobile phone के बारे में जब unknown थे और उस वक्त हमको mobile दिया गया है और mobile के बारे में कोई अपने को कोई भी knowledge जीरो knowledge आई सामान लेज़े तो हमको mobile कैसे इस्तवाल किया जाता है उसके बारे में अगर हमको कोई मालुमात ही नहीं है तब हम उस mobile phone में उसके जो various functions है उनके बारे में हम कुद होके जानते है जैसे कि mobile phone किस तरह से start किया जाता है कि से call किया जाता है किस तरह से number save किया जाता है किस तरह से recording कि जाते हैं किस तरह से फोटो निकाले जाते हैं किस तरह से वीडियो क्रेट किये जाते हैं और आप्स इन सब के बारे में जब हम knowledge acquire करते हैं संपादन करते हैं तब उसे knowledge utility जो हो अब निचे देखें निचे डाइग्राम दी है फिगर दी हुए उसमें जो छोटा बच्चा है वह अपने नानी के पास भैटा है और उस नानी से उस नानी को वो मोबाइल फोन के बारे में knowledge दे रहा है तो यह हुआ knowledge utility अब next type जो है फिप्त वाला वो मतलब possession utility जो पॉजेशन utility आराइग्र वें दा ownership of goods is transfer from one person to another अब possession utility कि एक person की तरफ से दुसरे person की तरफ जब किसी goods की जो ownership है ownership जब transfer होती है तब उससे possession utility जो है वो creates होती है मतलब किसी community की ownership एक person की तरफ से दुसरी person की तरफ transfer होना इसको possession utility आई साथ आ जाता है फॉर एक्जमपल ट्रांसपर आप गूर्स फ्रॉम्द सेलर टू दा बायर्स देखें एक्जमपल और नीचे डाइग्राम भी दियो है उसमें भी हमको दिखाए दे रहा है कि जो फ्रूट सेलर है उस फ्रूट सेलर की तरफ से जो जो ओंजूमर है उस फ्रूट्स की उपर की जो ओनरीशिफ है ओनरीश भी सेलर की तरफ से जब तक बायर्स की तरफ ओंडर पर नहीं होती है तब तक possession utility जो है वो creates नहीं हो पाती है तो possession utility कब creates होती है कि जब buyer seller से कोई community या कोई fruits हो या कोई community हो वो purchase करता है तब उसे possession utility वो क्रेट सर्थी है अख्री वाला थाइप से utility का वो मतलब time utility when the utility of a commodity increases with a change in its time of utilization it is called as time utility जब कोई community का जो utilization का जो time है उस utilization के time में change होने की वाज़े से जब utility जो है वो increase होती है तब उसको time utility ऐसा कहा जाता है मतलब community का इस्तमाल करने का जो time है उसमें change होने की वाज़े से utility increase होती है तब उसको time utility ऐसा कहा जाता है for example a student has more utility for the for textbook during examination than in the vacations और जब vacation रहते है जब छुटी का पिरेड रहता है वो छुटी के पिरेड में स्टूडों जो चीक्सबूक का इस्तमाल करता है कै उस्वक्त उस टेक्सबूक में उसको utility तिंखाई now क्यों क्या सोचता है कि छुट्टी है तो छुट्टी का इस्तेमाल हमने खेल कुद में करना चाहिए उसकी वज़े से वह स्टडी नहीं करता है मतलब उस तेक्स का इस्तेमाल नहीं करता है देखें टाइम चेंग हुआ एक्जाम पिरे और वैकेशन इसके लब टाइम यूटिलिटी इस अल्सो अब्जर वेन गूर्ज आर स्टोर और यूज एड़ टाइम आप स्कार्सिटी फोर एक्जाम पर ब्लड बैंक यह पे टाइम यूटिलिटी का और दूसरा एक्जामपल दिया हुआ है कि जब गूर्ज जो है उस गूर्ज को स्टोर करना मतलब उसको संबाल के रखना और उसका इस्तमाल जिस वक्त स्कार्सिटी होंगी मतलब जिस वक्त उस चीज की कमतरता होगी उस वक्त उस चीज का इस्तमाल करना देखे ताइम इच्छिंड हुआ जिस्वक्त ओचीज या ओओ कमिड़ीटी बहुत बड़े तोर पर ऐवाउयलेंबल है उस्वक्त ओचीज अपने पास संभाल के रखना और उसका इस्टमाल जिस्वक्त ओचीज नहीं होंगी या नहीं बाजार में hormonu दौब क्यांना। नाहीं मिलते होंगी। उस्वक उसका इस्तमाल करना। और एक्जम्पल ब्लडबैंग। बहुत बड़िया ऍहलений हो इसके लावाि निची भी एक्जम्पल दिये हुएं को देखिए यह वाला एक्जामपल दिया है यह समर का एक्जामपल है इसके अलावा यह रेनी सीजन का एक्जामपल है इसके अलावा यह विंटर सीजन का एक्जामपल है मतलब देखिए यह जो तीनो सीजन है उस तीनो सीजन में किस तरह से यूटिलिटी जो है वो चेंज होती है मतलब जो cold season है sorry जो summer season है उस summer season में जो cold चीज़े है उन cold चीज़ों का इस्तमाल करना है जैसे कि ice cream हो इसके अलाबा जो rainy season है उस rainy season में umbrella umbrella का इस्तमाल करना है इसके अलाबा